नमस्कार, मैं गोविंद मीणा, Kendriya Vidyalaya Jetpur. इस वीडियो में हम क्लास सिक्स के हिस्ट्री के chapter number two from hunting gathering to growing food को स्टडी करेंगे। यानी जो आरंभिक मानव थे हमारे, उनको स्टडी करेंगे और उन्होंने किस प्रकार से जो हंटर गैदर्स का काम करते थे, शिकार और आखेट और खाद्य संग्राहक का कार्य करते थे, उससे कैसे वो जो पेड़ पौधे वो उगाना शुरू करा और क्रॉप को उगाना शुरू किया, उसको इसमें हम स्टडी करेंगे। तो हमारे जो चैप्टर में जो टॉपिक होंगे कुछ इस तरीके से होंगे। पहला चैप्टर जो टॉपिक होगा हमारा होगा जो इसका टाइम पीरियड है उसको देखेंगे पहले टॉपिक में। सेकेंड टॉपिक में हम देखेंगे hunter gatherers, why were they move. तो देखो जो हंटर गैदर्स थे ना, वो एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते थे। तो क्या कारण थे, क्या रीज़न थे कि वो एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, उसको देखेंगे। इसके बाद जो ये हंटर्स गैदर्स थे, इनके बारे में जो डिटेल है हिस्टोरियंस या आर्कियोलॉजिस्ट किस प्रकार से प्राप्त करते हैं उसके बारे में जानेंगे। इसके बाद रॉक पेंटिंग जो होती है उसको स्टडी करेंगे और कैसे स्टडी में हम भीमबेटका की केव्स को देखेंगे। इसके अलावा जो फायर की जो खोज हुई थी आ, उसके जो एविडेंस मिले उसको कुरनूल केव्स में देखेंगे। और इसके अलावा जैसे ही ये जो हंटर गैदर्स है ना, एक हंटर गैदर्स से बदल के फार्मिंग और हर्डिंग में आए, यानी कि कृषि कार्यों में और पशुपालन में आए, तो उसको भी स्टडी करेंगे। इसके अलावा जो सेटल्ड लाइफ थी बुर्जहोम की, तो बुर्जहोम की एक कैसे स्टडी लेंगे हम कि कैसे ये जो हंटर गैदर्स एक जगह से दूसरी जगह जाते थे और सेटल्ड हो गए एक जगह में, तो उसके लिए बुर्जहोम की कैसे स्टडी होगी। इसके बाद हमारा जो मेहरगढ़ है, मेहरगढ़ की भी कैसे स्टडी लेंगे, जो कि नियोलिथिक टाइम पीरियड की एक साइट्स है। तो वहाँ पे किस प्रकार से लोग अपना जीवन यापन करते थे, लास्ट में उनको किस तरीके से ब्यूरियल किया जाता था, कैसे उनकी जो कब्र है उसमें उनको दफनाया जाता था, इसको स्टडी करेंगे। और लास्ट में जो हमारा टॉपिक होगा एल्सवेयर, इसमें हम जो प्रांत है उसकी कैव पेंटिंग्स को स्टडी करेंगे और भीमबेटका की जो रॉक पेंटिंग है उससे कंपेयर करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक इंस्ट्रक्शन कि वीडियो को पॉज करके ये जो डिटेल लिखी रहती है उसको आप पढ़ लीजिए और जो क्लास सिक्स की हिस्ट्री की बुक है उसको साथ में रखिए। तो देखो स्टोन एज, स्टोन एज या इसको लिथिक एज भी कह सकते हैं हम। तो जो स्टोन एज है ना, वो 9000 साल पहले से, 9000 साल पहले से 20 लाख साल पहले तक, यानी two million twenty million years ago तक का जो टाइम पीरियड है ना, two million sorry two million years ago तक का जो टाइम्स है उसको हम स्टोन एज के नाम से आ, नाम देते हैं उसका। और इसमें जो रहने वाले जितने भी लोग थे उनको कहा जाता है हंटर और गैदर्स। तो इस टाइम पीरियड में जितने भी लोग थे ना, जो हमारे एंसेस्टर्स थे या जो पूर्वज थे, उनको क्या कहा जाता है? उनको कहा जाता है हंटर्स एंड गैदर्स। तो एक प्रकार से जो मेसोलिथिक जो एज है या फिर जो पाषाणकालीन जो टाइम सॉरी जो मेसोलिथिक नहीं, जो पाषाण काल है या स्टोन एज है, उसके तीन पार्ट हैं। सबसे पुरानी जो है वो है पैलियोलिथिक एज। देखो पेलियो का मतलब होता है ओल्ड, पेलियो का मतलब होता है ओल्ड और लिथिक का मतलब होता है स्टोन। तो ओल्ड स्टोन यानी कि क्या हो गया, पूरा पाषाण यानी ओल्ड स्टोन एज। तो देखो टू मिलियन ईयर्स से लेके बारह हज़ार साल पहले तक का जो टाइम पीरियड था उसको क्या कहा जाता है, पैलियोलिथिक एज। फिर बारह हज़ार साल से लेके दस हज़ार साल पहले तक का जो टाइम पीरियड है उसको कहा जाता है मेसोलिथिक एज। और फिर जो दस हज़ार साल के बाद का जो टाइम पीरियड है, है ना, उसको कहा जाता है नियोलिथिक एज। तो इस प्रकार से जो स्टोन एज है या लिथिक एज है उसके तीन पार्ट है। तीनों ही पार्ट को हम इस चैप्टर में स्टडी करेंगे कि कैसे जो ह्यूमन जो थे, मानव जो थे, उनका जो प्रारंभिक विकास हुआ था, शुरुआती जो विकास हुआ था तीन एज में कैसे हुआ था। तो देखो हमारा जो पहला टॉपिक था वो था हंटर और जो गैदर्स होते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह क्यों मूव करते हैं। तो देखो जो हमारा सब कॉन्टिनेंट है, सब कॉन्टिनेंट का मतलब मैं आपको बता देता हूँ सब कॉन्टिनेंट क्या है कि ये जो पूरा रीजन जिसमें पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल और ये है ना, इसको इंडियन सब कॉन्टिनेंट कहा जाता है। तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जो आ, हमारे एंसेस्टर्स थे वो किस तरीके से एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे, तो उसके कारण है एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। तो वो देखो फूड की और जो उनके लिए हैबिटेट होते थे ना, रहने के लिए जो जगह है उसकी तलाश में एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। तो पहला कारण इन्होंने दे रखा है कि वो एक जगह में इसलिए ज़्यादा समय तक नहीं रुकते थे कि वहाँ जो प्लांट्स और जो एनिमल्स है ना, रिसोर्सेज, उनकी शॉर्टेज हो जाती थी। तो वो उस जैसे वहाँ पे शॉर्टेज हो जाएगी, समाप्त हो जाएँगी वहाँ पे एनिमल और प्लांट्स जिनको वो अपने फूड के लिए यूज़ करते थे, तो वो दूसरी जगह फूड और प्लांट की तलाश में, एनिमल और प्लांट की तलाश में चले जाते थे। सेकंड रीज़न है कि एनिमल जो होते हैं ना, जानवर जो होते हैं, वो भी एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं। किसके लिए? ग्रास के लिए और लीव्स के लिए। यानी कि घास जो होती है ना जिसको जानवर खाते हैं, उसके लिए भी जानवर एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं। जैसा आपने डिस्कवरी चैनल्स में देखा होगा कि कई सारे जानवर जो है ना एक जगह से दूसरी जगह एक साथ मूव कर रहे हैं। तो जब ये एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे ना जानवर, तो इनके साथ जो हमारे हंटर्स गैदर्स थे, हमारे जो एंसेस्टर्स, जो हमारे पूर्वज थे, वो भी इनके साथ साथ दूसरी जगह चले जाते थे। थर्ड में दे रखा है कि जब भी डिफरेंट डिफरेंट जो सीज़न होते थे, है ना, जैसे सर्दी हो, गर्मी हो, बारिश का मौसम हो, तो डिफरेंट डिफरेंट सीज़न में डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स ऑफ जो प्लांट्स होते थे ना, वो क्या होते थे, ग्रो होते थे, उनसे फ्रूट आते थे, उनसे पत्तियाँ आती थी। तो उनकी तलाश में भी ये लोग अलग अलग सीज़न में अलग अलग जगह जाते थे, हंटर्स एंड गैदर्स। इसके अलावा फोर्थ रीजन दे रखा है कि plants and animal need to water to survive. तो जो वाटर होता है तो वाटर की तलाश के लिए भी जो एंसेस्टर्स थे ना हमारे, जो हंटर गैदर्स थे, ये एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। इस चित्र में आप देखोगे तो ये इनके हथियार हैं, जैसे ये इसका हथियार है, इसके हाथ में कुल्हाड़ी है। तो ये पता है ये किसके बनी हुए थे? ये बनी हुए थे स्टोन के, पत्थर के। देखो ये जो तीर है ना, तो तीर में जो आगे की तरफ जो नुकीला है ना, वो भी पत्थर का है। इनके हाथ में जो भाला है ना, वो भी पत्थर का है। तो ज़्यादातर चीज़ें किसकी बनी हुई थी? पत्थर की। तो इस कारण से जिस समय तक हमारे जो एंसेस्टर्स थे ना, जिन्होंने पत्थर का यूज किया अपनी ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए, वो स्टोन एज कहलाती है। तो इन इन कारण से जो हमारे एंसेस्टर्स थे वो एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। अब देखो जो एंसेस्टर्स थे, इनके बारे में हमें जानकारी कैसे मिलती है, यानी जो हमारे एंसेस्टर्स थे, जो पूर्वज थे हंटर गैदर्स, इनके बारे में जो आखेटक या खाद्य संग्राहक के नाम से भी इनको जाना जाता है, ये एक जगह से दूसरी जगह जाते थे और ये क्या-क्या करते थे, इनकी लाइफ स्टाइल क्या थी, तो इसके बारे में जानकारी कैसे मिलती है। तो देखो इसकी जानकारी जो स्टो जो आर्कियोलॉजिस्ट है ना, वो इस तरीके से जुटाते हैं। जैसे ये कुल्हाड़ी है, है ना, ये तीर में यूज होने वाला है, ये वाला तीर के लिए यूज होता है, एरो के लिए। तो ये जितने भी है ना, ये सब स्टोन से बने हुए हैं, डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ जो स्टोन्स थी ना, उनसे बने हुए थे। कुछ बोन से बने हुए हैं, यानी जो हड्डियाँ होती थी ना, या तो एनिमल की हड्डियाँ होती थी या फिर किसी इंसान की हड्डी को भी वो यूज कर लेते अपने काम के लिए। तो आर्कियोलॉजिस्ट इनके बेसिस पे, ये जितने भी टूल्स हैं ना, इनके बेसिस पे वो क्या करते थे, इन लोगों के बारे में जानकारी जुटाते थे। इसके अलावा ये जो जितने भी यहाँ पे टूल्स हैं, इन टूल्स का वो यूज अपने लिए जैसे वुड्स काटने में करते थे, जो लकड़ी काटते थे उसके लिए करते थे, जानवरों का शिकार करने के लिए करते थे, अपने लिए अगर वो कोई घर बना रहे हैं तो उस घर को बनाने के लिए इन सब टूल्स का यूज वो करते थे। और इसी बेसिस पे जो आर्कियोलॉजिस्ट है, आर्कियोलॉजिस्ट क्या करते हैं, उसी बेसिस पे इस जानकारी को हमें बताते हैं कि हमारे जो हंटर्स गैदर्स थे ना, वो इस तरीके से अपना जीवन यापन करते थे। ठीक। इसके बाद हम जो ये जो लोग जहाँ जहाँ पे रहते थे तो वहाँ पे क्या करते थे, रॉक पेंटिंग भी करते थे। रॉक पेंटिंग क्या होती है, किसी भी स्टोन के ऊपर जब उसमें कलर से कोई पेंटिंग बनाई जाती है तो उसको रॉक पेंटिंग कहा जाता है। हिंदी में इसको कहा जाता है भित्ति चित्रण। हिंदी में क्या कहा जाता है, भित्ति चित्रण। तो देखो ये जो हंटर और जो गैदर्स थे, ये जहाँ पे रहते थे वहाँ पे ये पेंटिंग भी करते थे। जो पेंटिंग होती थी ना इन लोगों की, इन पेंटिंग्स में क्या करते थे, उस समय का जो जीवन यापन था, इनकी जो लाइफ स्टाइल थी, है ना, इनके जो फेस्टिवल थे, है ना, इनके कोई जो दूसरी कस्टम्स थी, या फिर ये जिस प्रकार से शिकार करते थे, तो उन सब्जेक्ट में अपनी पेंटिंग को ड्रॉ करते थे। जैसे ये जो भीमबेटका केव है ना, भीमबेटका में कई सारे केव्स हैं, तो उन केव्स में इन्होंने आज से हज़ारों सालों पहले ये पेंटिंग करी थी और ये आज भी वैसी की वैसी बनी हुई है। इनमें आज भी वैसा का ऐसा लगता है जैसे कल ही बनाई हो। तो ये भीमबेटका की पेंटिंग है। अब देखो ये क्या करते थे कि केव्स में क्यों पेंटिंग करते थे। दरअसल क्या करते थे, जो शुरुआत के जो हंटर्स और जो गैदर्स थे ना, ये इनके जो आवास थे ना, या तो किसी केव में रहते थे या फिर किसी नदी के किनारे रहते थे या फिर किसी पेड़ के ऊपर रहते थे। तो जैसे इस केव में रह रहे हैं वो कई दिनों तक, तो फिर वो सदियों तक यहाँ पे रहे ना, तो उन्होंने यहाँ पे अपने जीवन से संबंधित क्या बना दी, रॉक पेंटिंग बना दी या केव्स बना दी। तो जैसे जो भीमबेटका है ना, ये मध्य प्रदेश में है आज, और भारत की सबसे ओल्ड साइट नहीं, दुनिया की सबसे old caves and rock shelters हैं ये, जहाँ पे जो लोग थे ना, जो हंटर्स और जो गैदर्स थे, डिफरेंट डिफरेंट सीजन में यहाँ अपने जीवन से बचाते जैसे रेन, हीट या अगर तेज़ हवा आती है तो अपने आप को यहाँ पे छुपा लेते थे। और नर्मदा जो नदी है ना, बिल्कुल इनके पास में, जैसे मैप में देखो आप, ये भीमबेटका है, मैप में आ सकता है, जो हमारा मैप आएगा ना उसमें भीमबेटका की लोकेशन पूछी जा सकती है। ठीक, तो ये भीमबेटका में रॉक पेंटिंग हो गई। इसके अलावा देखो जो आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं ना, आर्कियोलॉजिस्ट क्या होते हैं, आर्कियोलॉजिस्ट को हिंदी में कहा जाता है पुरातत्वविद। ये क्या करते हैं, ओल्ड टाइम में जो जितने भी मोनूमेंट्स मतलब बिल्डिंग्स, या फिर जैसे कोई टूल्स मिला, जैसे ये इतने सारे टूल्स हैं, है ना, या फिर कोई कॉइन्स मिला, या फिर कोई बिल्डिंग है, या कोई भी चीज़ है जो फिजिकल चीज़ है, है ना, वो मिलती है तो उसको स्टडी करके जो हिस्ट्री है ना उसको बताते हैं हमें, तो उनको आर्कियोलॉजिस्ट कहा जाता है। तो जो रॉक पेंटिंग है ना, तो रॉक पेंटिंग की जो डिटेल्स है ना, वो भी आर्कियोलॉजिस्ट जो होते हैं ना, वही सर्वे करके इन रॉक पेंटिंग के बारे में हमें डिटेल देते हैं। इसके बाद देखो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो finding about fire Kurnool caves. तो देखो जो ये एंसेस्टर्स थे ना, तो इनको कुछ समय बाद में जो फायर है ना, उसकी भी इन्होंने देख यूज करना स्टार्ट कर दिया था। हालांकि देखो फायर तो शुरू से है अर्थ में, लेकिन ये यूज़ नहीं कर पाते थे। इनको क्या होता था, फायर जो है ना उसको आग लगानी नहीं आती थी, लेकिन बाद में इन्होंने जो फायर है ना उसको यूज़ करना शुरू कर दिया। तो इसके जो एविडेंस है ना आर्कियोलॉजिस्ट को कहाँ मिले हैं, वो मिले हैं कुरनूल केव्स में, क्योंकि यहाँ पे इनको क्या मिले, यहाँ पे इनको ऐस मिली है। ऐस मतलब क्या होती है, बानी या फिर धूल होती है, जो कि जब हम किसी राख जिसे कहते हैं, जैसे कोई चीज़ जलाते हैं ना तो उसके बाद जो मटेरियल बचता है तो उसको ऐस कहते हैं। तो जो कुरनूल केव्स थी ना, ये ये भी मैप में आ सकती है, इस मैप में, जैसे कुरनूल केव्स यहाँ पे है, है ना। तो ये जो कुरनूल केव्स है ना, तो कुरनूल केव्स में इनको क्या मिली, ट्रेसेज मिले थे, किनको, आर्कियोलॉजिस्ट को, पुरातत्वविदों को। तो उन्होंने इस बेसिस पे कहा कि जो कुरनूल केव्स में जो एंसेस्टर्स रहते थे ना, हंटर्स गैदर, तो वो आग के बारे में भी जानते थे। तो आग का यूज किस किस में करते थे, वो आग का यूज लाइट के लिए करते थे रात के टाइम पे, ताकि उन्हें अच्छा दिखे। वो जो मीट होती थी उसको पकाने के लिए करते थे। वो जानवरों से अपनी रक्षा करने के लिए, जानवरों को डराने के लिए भी फायर का यूज़ करते थे। ठीक, इसके बाद the beginning of farming and herding. अब देखो सदियों तक, मतलब पेलियोलिथिक जो एज है, यहाँ पे देखो आप, ये जो टाइम है ना, टू मिलियन ईयर्स अगो से लेके to twelve thousand years ago तक, या बीस हज़ार, बीस लाख साल पहले से लेके बारह हज़ार साल पहले तक का जो टाइम पीरियड है, इसमें जो लोग थे ना हंटर्स और गैदर्स थे। लेकिन जो मेसोलिथिक एज आती है, यानी मध्य पाषाण काल आता है, मेसो का मतलब होता है मध्य और लिथिक का मतलब होता है स्टोन। तो मेसो का मतलब क्या हो गया, मध्य, और लिथिक का मतलब स्टोन। तो मध्य मिडिल स्टोन एज यानी मध्य पाषाण काल। लिथिक को हिंदी में क्या कहा जाता है, पाषाण कहा जाता है, पत्थर को, स्टोन को, ठीक। तो मेसोलिथिक जो एज है ना, इसमें थोड़ी कुछ चेंजेस होते हैं इस वाली एज में। तो क्या होता है कि जो इंसान है ना, इंसान अब सिर्फ शिकार ही नहीं करेंगे, अब हंटिंग ही नहीं करेंगे, अब वो क्या करेंगे, अपने लिए फार्मिंग स्टार्ट कर देंगे भारत के कई सारे पार्ट्स में। और इवन वो अपने लिए हर्डिंग भी करेंगे, यानी जो एनिमल्स थे ना तो उनको पालना भी शुरू कर देंगे। कौन सी एज में, जो मेसोलिथिक एज है ना उसमें देखो सिंपल सा, पैलेोलिथिक एज में वो हंटर्स और गैदर्स ही थे, शिकार करते थे, एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे। लेकिन जो मेसोलिथिक एज आती है ना, मेसोलिथिक एज में क्या करते हैं, ये फार्मिंग स्टार्ट कर देंगे, फार्मिंग और जो जानवर है ना उनको पालना स्टार्ट कर देंगे मध्य पाषाण काल में। तो देखो किस तरीके से जानवरों को पालते थे, उनकी फार्मिंग में क्या-क्या होते थे। तो देखो आज से ट्वेल्व थाउजेंड ईयर्स अगो क्या हुआ कि एनवायरनमेंट में चेंजेस आए, और चेंजेस आने के बाद क्या हुआ, थोड़ी वार्म कंडीशन हुई, यानी सर्दियाँ कम हुई अर्थ के अंदर। तो इससे क्या हुआ, ग्रास लैंड डेवलप हुए। ग्रास लैंड मतलब घास के बड़े-बड़े मैदान। तो ये डेवलप होने के कारण क्या हुआ, जैसे deer, antelope, goat, sheep, cattle और दूसरे जो एनिमल है ना वो ग्रास लैंड के ऊपर सर्वाइव करने लग गए। तो इन्हीं ये जो सर्वाइव करने लगे ये जो जानवर, तो इन्हीं जानवरों को इन्होंने, इनमें से जो फेमिलियर जानवर थे, जो डरते नहीं थे इंसानों से, है ना, और इंसानों को भी उनसे खतरा नहीं था, तो उनको उन्होंने पालना स्टार्ट कर दिया। साथ ही साथ में जो ग्रास लैंड थे ना काफ़ी फर्टाइल थी, काफ़ी उपजाऊ थे, उपजाऊ ज़मीन हुआ करती थी। तो इन लोगों ने क्या किया, जो हंटर्स गैदर्स थे ना, अब इन्होंने क्या किया, फार्मिंग स्टार्ट करना शुरू कर दी। तो वो वीट मतलब गेहूँ, बैरले मतलब जौ, राइस की जो क्रॉप है ना उसको हमारे सब कॉन्टिनेंट में, मतलब सब कॉन्टिनेंट का मतलब समझ रहे हो ना, सब कॉन्टिनेंट का मतलब है ये, ये रीजन, इंडियन सब कॉन्टिनेंट का मतलब है इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान और बांग्लादेश के जो रीजन है ना, ये यहाँ पे इन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, सब कॉन्टिनेंट में फार्मिंग करना स्टार्ट कर दिया। और पहली फार्मिंग क्या थी, वीट की, बार्ले की और राइस की। जैसा कि हमने पहले चैप्टर में स्टडी किया था, तो हमने देखा था कि सुलेमान और जो सुलेमान और जो आ, आ, सुलेमान और जो कीरथर माउंटेन रेंज है वहाँ पे हमने देखा था कि वहाँ पे जो क्रॉप है ना वो ग्रो की जा रही है, है ना, वीट की। इसके बाद हमने विंध्या माउंटेन रेंज को देखा था तो यहाँ पे राइस की क्रॉपिंग होती थी। इसके अलावा हमने जो नॉर्थ ईस्ट की जो माउंटेन रेंज थी गारो हिल्स, वहाँ पे हमने राइस जो है ना उसकी फार्मिंग के बारे में भी जानकारी पहला चैप्टर में हमने स्टडी की थी। इसके अलावा जानवरों को देखो इन्होंने पालना शुरू किया तो सबसे पहले सीप, गोट और कैटल्स जो होता है ना, पिग, ये आसानी से पाले जाने वाले जानवर थे। लेकिन सबसे पहले जो जानवर पाला गया था ना इनके द्वारा, वो था डॉग, यानी जो डॉग होता है ना, कुत्ता, वो पाला गया था सबसे पहला जानवर। लेकिन ये जो डॉग है ना, ये आज जो डॉग दिखती है ना वो वाला डॉग नहीं था, ये दूसरा डॉग था, है ना, ये पुराना डॉग था, ठीक। तो इस तरीके से जो हंटर्स और जो गैदर्स थे, ये हंटर्स और जो गैदर, जो कि पैलेोलिथिक एज में क्या थे, हंटर्स और गैदर्स हमारे एंसेस्टर्स, वो मेसोलिथिक एज में अब क्या करने लग गए, फार्मिंग और हर्डिंग भी, यानी जानवरों को पालना भी उन्होंने स्टार्ट कर दिया। अब देखो एक नई एज आती है, है ना। अब क्या करते हैं, ये जो हमारे एंसेस्टर्स थे ना, जो पहले हंटर्स और गैदर्स थे, ये धीरे धीरे सेटल्ड लाइफ की तरफ चले गए। यानी कि जब इन्होंने एग्रीकल्चर और फार्मिंग स्टार्ट करी ना, तो देखो एग्रीकल्चर और फार्मिंग करेंगे, खेती करेंगे, तो एक खेत के आसपास ही उनको रहना पड़ेगा, एक जगह से दूसरी जगह खेत को उठा के तो लेके नहीं जा सकते ना। तो इसके लिए उन्होंने क्या किया, अपने लिए शेल्टर्स बनाए, एक ही जगह उन्होंने रहना शुरू किया। तो इसके जो प्रमाण है ना वो मिलते हैं हमें बुर्ज होम में। तो पहले देखो बुर्ज होम की लोकेशन देख लेते हैं। ये मैप है, आपकी टेक्स्ट बुक में मैप है। तो मैप में जो जम्मू कश्मीर है ना, यहाँ पे बुर्ज होम है। तो बुर्ज होम में सबसे पहले इनके जो सेटल्ड होने के जो प्रमाण है ना, जो एविडेंस है ना, वो मिलते हैं। तो बुर्ज होम क्या है, एक ठंडा प्रदेश है। तो इन्होंने कौन से हाउस बनाया वहाँ पे, पिट हाउस। पिट हाउस क्या होते हैं, जैसे ज़मीन है, ये देखो ज़मीन, ज़मीन में एक सीढ़ी लगा देते थे और ज़मीन के अंदर गड्ढा करके और गड्ढे के अंदर ज़मीन के अंदर घर बनाते थे। तो जो ज़मीन के अंदर घर जो बनाया जाता है ना, उसको पिट हाउस कहा जाता है। तो जो बुर्ज होम है ना, बुर्ज होम जो कि जम्मू कश्मीर में है, ये, ये जो बुर्ज होम है यहाँ जम्मू कश्मीर में, इसमें पिट हाउस के एविडेंस मिले हैं। और ये जो पिट हाउस थे ना, ये एक प्रकार से इनके शेल्टर्स थे। और यहाँ पे आर्कियोलॉजिस्ट ने कई सारी जो चीज़ें थी ना वो प्राप्त करी, जैसे कुकिंग हर्थ मिला इनको। कुकिंग हर्थ होता है जो चूल्हा होता है ना, इसको कुकिंग हर्थ कहा जाता है। तो कुकिंग हर्थ मिले, हट्स मिली, हट्स मिली और कई सारी जो दूसरी चीज़ें थी ना वो मिली। अब देखो बुर्ज होम के लोग ज़मीन के अंदर क्यों रहना स्टार्ट किया। बुर्ज होम के लोगों ने ज़मीन के अंदर इसलिए स्टार्ट किया कि जो जम्मू कश्मीर है ना, वहाँ पे बर्फ़बारी होती रहती है, बर्फ़ गिरती रहती है, तो ज़मीन के ऊपर तो घर नहीं बना सकते। तो उन्होंने ज़मीन के अंदर अपने घर बनाए ताकि उनको सर्दी ना लगे, ठीक। तो बुर्ज होम हमारा हो गया। इसके बाद देखो मेहरगढ़ को देखते हैं। अब देखो जो मेहरगढ़ है ना, ये नियोलिथिक साइट्स हैं।
एकदम लेटेस्ट। यानी देखो अभी तक हमने जो स्टडी किया है ना, वो स्टडी कर लिया है हमने पैलेोलिथिक एज और मेसोलिथिक एज। तो जो पैलेोलिथिक एज थी ना, वो 20 लाख साल से लेके 2000 साल तक का जो टाइम पीरियड था ना, वो था पूरा पाषाण काल या पैलेोलिथिक एज। 12000 साल से लेके 10000 साल पहले, आज से प्रेजेंट की बात कर रहे हैं हम, तो ये जो टाइम पीरियड था ना, ये था मेसोलिथिक एज। अब जो नए एज होगी ना हमारी, वो होगी नियोलिथिक, यानी दस हज़ार साल से लेके एक लंबे समय तक, अभी तक का जो टाइम पीरियड है ना, उसको नियोलिथिक एज भी कह सकते हैं हम, है ना। तो उसके बारे में हम जानेंगे मेहरगढ़ में। तो देखो जो मेहरगढ़ में जब हम पढ़ेंगे ना, तो जो मेहरगढ़ है ना, वो क्या है, एक नियोलिथिक साइट है, है ना। सबसे पहले मेहरगढ़ की लोकेशन देख लेते हैं। तो देखो नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट जो रीजन है इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट का यहाँ पे मेहरगढ़ है, ये रहा। पाकिस्तान का जो बलूचिस्तान प्रोविंसेज है ना, पाकिस्तान का जो बलूचिस्तान एक स्टेट है, उसमें मेहरगढ़ है। और जो कीरथर और जो सुलेमान माउंटेन रेंज है ना, उसके पास मेहरगढ़ है। तो सबसे पहले जो फार्मिंग के एविडेंस है ना, वो यहीं पे मिलते हैं इंडिया में। तो इससे पहले वाले चैप्टर में भी हमने मेहरगढ़ के बारे में जाना था। तो जो है ना, बलूचिस्तान के पाकिस्तान में क्या है, मेहरगढ़। अब देखो यहाँ पे एक बोलन पास है। बोलन पास देखो आपको बिल्कुल बहुत ही हिस्ट्री में बहुत ही इंपॉर्टेंट लोकेशन है बोलन पास। ये जो यहाँ पे एक बोलन पास एक रास्ता है जिससे हम इराक और ईरान और दूसरे जो देश हैं उनसे कनेक्ट होते हैं। इसके अलावा देखो इधर तो हिमालय आ गया, इधर समुद्र आ गया, तो हम कहीं भी कनेक्ट नहीं है। और यहाँ पे भी पहाड़ है, इधर मरुस्थल है, तो इसके कारण सिर्फ यही रास्ता है जिससे हम दूसरी दुनिया से कनेक्ट होते थे पहले। तो जो बोलन पास है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट लोकेशन रहेगी आने वाले सभी चैप्टर्स में। तो बोलन पास के बिल्कुल नज़दीक में कौन सा सिटी था, मेहरगढ़। ठीक, तो देखो मेहरगढ़ में फर्टाइल लैंड प्लेन्स थे, है ना। इसके अलावा वहाँ पे कई सारी आ, आ, वो ये एक इम्पोर्टेंट रूट था जो बोलन पास था ना यहाँ पे। अब देखो मेहरगढ़ में क्या हुआ था कि बार्ले और जो वीट है, इससे पहले वाले चैप्टर में भी हमने स्टडी किया था फर्स्ट चैप्टर में, आप याद कीजिए सुलेमान और कीरथर माउंटेन रेंज के बारे में, है ना, उसमें भी हमने जाना था एनिमल रियरिंग के बारे में, है ना। तो यहाँ पे एनिमल रियरिंग यानी पशुओं को पालना और जो क्रॉप है ना, जो फार्मिंग है, उसके एविडेंस मिले हैं। इसके अलावा यहाँ पे एनिमल्स जो थे ना, उनकी बोन्स मिली है, मतलब एनिमल जो वाइल्ड एनिमल थे ना, उनकी भी बोन्स मिली है, जैसे डीर, पिग। तो इसका मतलब क्या है, ये जो एनिमल थे ना, इनकी बोन मिलने का मतलब ये है कि जो लोग मेहरगढ़ में रहते थे, जो मेहरगढ़ के जो लोग थे ना, जो रहते थे, तो वो अपने जानवरों को पालते थे, इन जानवरों को पालते थे। इसी कारण से तो वहाँ पे मेहरगढ़ में इनको, इनको इस तरीके से आ, क्या मिले हैं इनके बोन्स, यानी इनकी हड्डियाँ मिली है। और देखो मेहरगढ़ के मकान कुछ इस तरीके से होते थे, देखो कितना एकदम ग्रिड फॉर्म में है मकान, कितना मैथमेटिकल फॉर्म में है। देखो ये मेहरगढ़ में मिले हुए मकान है जो बिल्कुल बहुत ही आ, सही तरीके से डिज़ाइन किए गए हुए मकान थे। देखो चार रूम है इसमें, चार रूम है और चारों रूम में देखो यहाँ पे विंडो भी लगा रखी है इन्होंने, खिड़की भी लगा रखी है, तो वेंटिलेशन भी अच्छा रहता था मेहरगढ़ में। ठीक, अब देखो मेहरगढ़ में इसके अलावा हाउस की अगर आप बात करोगे तो हाउस स्क्वायर एंड रेक्टेंगल वगैरह हाउस हुआ करते थे स्क्वायर शेप में। तो देख लो यहाँ पे आप एकदम स्क्वायर में है ये जो हाउस है ना, देखो एकदम स्क्वायर है, है ना, या फिर रेक्टेंगुलर में है ये देखो बिल्कुल। तो इस तरीके से इनकी साइज़ होती थी। इनके अलावा इसमें कई सारे कंपार्ट कंपार्टमेंट होते थे, चार से ज़्यादा। जैसे देखो इसमें ये जो वाला हाउस है, इस हाउस में चार कंपार्टमेंट तो है ही सही, एक दो और तीन और चार, चार कंपार्टमेंट हो गए। तो कंपार्टमेंट में भी डिवाइडेड थे ये हाउस, है ना। इसके अलावा यहाँ पे कई सारी ब्यूरियल साइट मिली है। ब्यूरियल्स का मतलब होता है कब्र, ग्रेवयार्ड, जहाँ पे लोगों को गाड़ दिया जाता है उसको कहा जाता है ब्यूरियल्स। जैसे ये ब्यूरियल्स हैं, यहाँ पे लाशें जो स्केल्टन मिले हैं ये ब्यूरियल्स है, यहाँ पे भी लोगों को गाड़ा गया था। ये ब्यूरियल्स है जिसमें लोगों को गाड़ दिया जाता था। तो ब्यूरियल्स क्या होती है? जहाँ पे लोगों को गाड़ दिया जाता है। ठीक, तो मेहरगढ़ में कई सारी ब्यूरियल्स मिली है। इन ब्यूरियल्स में पता है इन लोगों के साथ इनके बर्तन मिलते थे। जैसे देखो ये बर्तन मिले हैं, इस व्यक्ति के साथ एक और व्यक्ति मिला है, है ना। इसके अलावा इतने इतने बड़े जो यहाँ पे पोट्स मिलते थे, है ना। तो अलग अलग चीज़ें मिलती थी इनके, इनका जो इनका जो ब्यूरियल्स था ना, इन ब्यूरियल के साथ इनके सामान भी मिलते थे। और इनको क्या लगता था, ये ऐसा सोचते थे कि जब इनके साथ ये जो सामान जाएंगे ना तो दूसरी दुनिया में जब ये जाएंगे मरने के बाद, ये लोग मरने के बाद जब दूसरी दुनिया में जाएंगे तो वहाँ भी काम आएंगे, इसलिए इनके सामानों को इनके साथ ही गाड़ दिया जाता था। ठीक, अब देखो एल्सवेयर में हमारा जो लास्ट टॉपिक है वो है केव पेंटिंग्स इन फ्रांस। तो ट्वेंटी थाउजेंड ईयर्स एगो से लेके हंड्रेड थाउजेंड ईयर्स एगो तक फ्रांस में भी, जैसे इंडिया में भीमबेटका मिली, देखो जैसे इंडिया में भीमबेटका की केव उसमें क्या मिली, रॉक पेंटिंग है, देखो इस तरीके की रॉक पेंटिंग मिली। उसी तरीके जो फ्रांस है ना, फ्रांस में भी इस तरीके की पेंटिंग्स मिली। अब देखो जो फ्रांस है ना उसको आप एटलस में देख लीजिए, फ्रांस यहाँ पे है, ये यूरोप है, यूरोप में इस जगह फ्रांस है, ये ये फ्रांस है। तो फ्रांस में जो रॉक पेंटिंग है ना, ये फ्रांस है, याद रखना है मैप में, है ना। तो जो मैं फ्रांस है ना, वहाँ पे रॉक पेंटिंग मिली। और ये रॉक पेंटिंग पता है किसने ढूंढी? स्कूल्स के चिल्ड्रन ने, जो बच्चे थे ना उन्होंने इन साइट्स को खोज की। तो इस प्रकार से फ्रांस में भी केव पेंटिंग्स हो रही थी। और ये जो केव पेंटिंग्स है ना, इनमें नेचुरल कलर यूज करते थे, एकदम नेचुरल कलर, यानी प्राकृतिक रूप से मिले हुए कलर। जैसे आज हम हमारे घरों में, मकानों में जो कलर यूज करते हैं ना, उस टाइप के कलर नहीं हुआ करते थे, नेचुरल कलर हुआ करते थे, जो सीधा किसी ट्री से बनाया जाएगा या फिर किसी जानवर के मीट से बनाया जाएगा, उसकी बोन से बनाया जाएगा, या फिर उस समय की जो सोइल्स होती थी ना मिट्टी, उससे वो कलर को बनाते थे। ठीक तो इस प्रकार से जो हमारा पहला चैप्टर है आ, वो कंप्लीट हो जाता है। आ, जो चैप्टर है चैप्टर को एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं। चैप्टर का नाम है from hunting gathering to growing food यानी कि हंटर्स जो गैदर्स थे हमारे एंसेस्टर्स जो जानवरों की तरह रहते थे एक प्रकार जैसे आज बंदर रहते हैं ना वैसे रहते थे, लेकिन बाद में उन्होंने अपने लिए फूड ग्रो करना स्टार्ट कर दिया। तो सबसे पहले तो हमने जो स्टोन एज है, क्योंकि ये जो पूरा टाइम पीरियड है ना जिसमें हमारे एंसेस्टर्स हंटर्स और गैदर्स थे, इसको स्टोन एज कहा जाता है। स्टोन एज या लिथिक एज इसको कहा जाता है। अब देखो ये जो स्टोन एज है ना, इसके तीन पार्ट हैं। पहला पार्ट है पैलियोलिथिक, सेकंड है मेसोलिथिक और थर्ड है नियोलिथिक। लिथिक का मतलब होता है स्टोन, लिथिक का मतलब क्या होता है? स्टोन, ठीक। और हिंदी में कहते हैं इसको पाषाण। तो पेलियोलिथिक, पेलियो का मतलब होता है पूरा ओल्ड, तो ये हो गया पूरा पाषाण काल या ओल्ड स्टोन एज। ये हो गया मेसो, मेसो का मतलब होता है मध्य, मिडिल, तो ये हो गया मिडिल स्टोन एज या मध्य पाषाण काल। और नियो का मतलब होता है न्यू, है ना, तो न्यू का मतलब होता है नया, तो ये हो गया न्यू स्टोन एज। तो इसमें हमारे जो एंसेस्टर्स थे वो हंटर्स और गैदर्स का काम करते थे। और इस एज से निकल के, इस एज में जब वो पहुँचे तो वो ग्रोइंग फूड का काम करने लग गए, अपने लिए जो क्रॉप है ना उसको करना उन्होंने स्टार्ट कर दिया। तो देखो 20 लाख सालों से लेकर 10,000 सालों तक हमारे जो एंसेस्टर्स थे ना वो जानवरों की तरह एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे। फिर इसके बाद हमने जाना कि जो हंटर्स गैदर्स थे ये क्यों मूव करते थे एक जगह से दूसरी जगह के लिए, तो फूड की तलाश में, जैसे फूड की तलाश में घूमते थे। इसके अलावा जानवरों के साथ साथ भी ये एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे, ग्रास की तलाश में घूमते थे, डिफरेंट डिफरेंट सीजन में अलग अलग ट्री से अलग अलग फ्रूट मिलते थे इसलिए घूमते थे, है ना। इवन जो वाटर होता था ना, वाटर की ज़रूरत के लिए भी एक जगह से दूसरी जगह ये मूव करते थे। इसके बाद हमने जाना कि जो हिस्टोरियन है ना वो किस प्रकार से पता लगाते हैं कि जो हमारे एंसेस्टर्स थे वो कैसे रहते थे। तो जो टूल्स स्टोन के मिले, वुड एंड बोन्स के जो टूल्स मिले ना उस समय के, उसके बेसिस पे जो आर्कियोलॉजिस्ट होता है, आर्कियोलॉजिस्ट कौन होता है, जो जो कोई भी मोनूमेंट्स, टूल्स या फिर कोई कॉइन्स मिलते हैं ना पुराने, उनके बेसिस पे स्टडी करते हैं, ठीक। तो उनके आधार पे। इसके बाद जो भीमबेटका की जो रॉक पेंटिंग है मध्य प्रदेश में, उसको हमने स्टडी किया। यहाँ पे लोग रहते थे, इस ये इस टाइप की पेंटिंग्स वो बनाते थे, इनको रॉक पेंटिंग कहा जाता है। इसके बाद हमने जो कुरनूल केव्स हैं, कुरनूल जो केव्स है वो यहाँ पे देखो मैप में देखिए, हंसकी के बिल्कुल पास में, हंसकी और कुरनूल दोनों पास पास में है। तो यहाँ पे जो फायर है ना उसके पहले एविडेंस मिले इंडिया के अंदर, है ना, क्योंकि राख मिली थी यहाँ पे। इसके बाद हमने जाना कि जो हमारे हंटर्स और जो गैदर्स थे, अब वो फार्मिंग और हर्डिंग करना शुरू कर दिया। हर्डिंग का मतलब होता है पशुपालन। तो देखो न्यू जो मैसोलिथिक एज में आके इन्होंने ये जो मैसोलिथिक एज थी ना, यहाँ आके इन्होंने फार्मिंग और हर्डिंग का काम स्टार्ट करना शुरू किया था।
इसके बाद हमने जाना जो बुर्ज होम में किस तरीके से जो पिट हाउस बनाते थे। बुर्ज होम जम्मू जम्मू कश्मीर में जगह है ये रही बुर्ज होम। तो बुर्ज होम में ये पिट हाउस बनाते थे अपने रहने के लिए, है ना? ज़मीन के अंदर जो हाउस होते थे तो ये पिट हाउस होते हैं, ठीक। इसके बाद हमने मेहरगढ़ को केस स्टडी में लिया तो मेहरगढ़ एक नियोलिथिक साइट्स है है ना? यहाँ नियोलिथिक नवपाषाणकालीन स्थान है मेहरगढ़, जो कि मैप में अगर आप देखोगे तो मैप में ये यहाँ पे है, ये रहा मेहरगढ़, है ना? नॉर्थ वेस्ट इंडिया में मेहरगढ़ अवस्थित है। इसके बाद हमने जाना कि मेहरगढ़ में किस प्रकार के हाउस होते थे, जैसे रेक्टेंगुलर शेप में ये हाउस है, देखो एकदम स्क्वायर एंड रेक्टेंगुलर शेप में बने हुए हाउस थे। इसके अलावा मेहरगढ़ में हमने जो ब्यूरियल साइट्स थी उनको देखा, कितनी सारे इस प्रकार से ब्यूरियल्स थी और इन ब्यूरियल्स के साथ वो कुछ ना कुछ दफनाते थे, अपने साथ ही रखते थे। ब्यूरियल्स का मतलब होता है कब्र, है ना, ठीक। इसके बाद हमने एल्सवेयर में जो फ्रांस की रॉक पेंटिंग है उनको स्टडी किया। तो इस प्रकार से जो हमारा जो चैप्टर था, चैप्टर नंबर वन, अच्छा sorry chapter number two, from hunting gatherers to growing food, complete हो चुका है। धन्यवाद, thank you.